Hello and welcome friends, pivot table के माध्यम से डेटा को एनालाइज करना बड़ा आसान हो जाता है। तो pivot table क्रिएट करना मैंने कई बार सिखाया है। देखिए यहाँ पर अगर ये डेटा है हमारे पास, जिसमें आपको दिख रहा होगा यहाँ पर नेम ऑफ प्रोडक्ट है, फिर यहाँ एम्प्लॉय का नेम है जिन्होंने इसको सेल किया है, फिर यहाँ प्राइस है। ठीक है, इस प्राइस को मैं क्या करता हूँ, यहाँ से जा करके और इसे करेंसी डेटा टाइप में कन्वर्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ पर रुपीज़ के फॉर्म में ही आएगा और यही सेम फॉर्मेट जो है इस पर भी अप्लाई कर देता हूँ, यानी टोटल वाले सेक्शन पे भी अप्लाई कर देता हूँ। तो अभी आप देखेंगे कि यहाँ पर भी जो है रुपीज़ में आ रहा है। और अब हमें pivot table का यूज करना है। तो इस पूरे डेटा को सेलेक्ट करिए और यहाँ से आपको इंसर्ट पे जाना है। इंसर्ट पे जाकर के यहाँ से pivot table पे जाना है, एक बाद ओके कर देना है। जैसे ही ओके करते हैं तो यहाँ पर आपको सारी चीजें नजर आएंगी, यहाँ पर आप देख सकते हैं। अब आप अपने जरूरत के मुताबिक चीजों को ले सकते हैं, फिल्टर भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर जैसे मान लीजिए हमने ले लिया नेम ऑफ प्रोडक्ट, ठीक है, तो ये हो गया नेम ऑफ एम्प्लॉय। और जैसे ही करेंगे ना तो देखिए यहाँ पर ये टोटल डिटेल भी आपको नजर आएगी इसमें कि यहाँ चार्जर किसके द्वारा सेल किया गया, तो रत्नेश, ठीक है, सुमित के द्वारा डेस्कटॉप सेल किया गया, राम के द्वारा क्या सेल किया गया, ये टोटल डिटेल जो है यहाँ पर आपको इस तरीके के फॉर्मेट में दिख रहा है। ठीक है, इसके बाद हम प्राइस पर टिक करते हैं तो यहाँ पर आपको प्राइस भी नजर आएगी। ठीक है, इसके अलावा हम लोगों ने ये दो चीजें तो ले ही रखी हैं, क्वांटिटी और फिर यहाँ पर आप टोटल भी कर सकते हैं। तो ये इस तरीके से कुछ बन जाएगा और आपका डेटा जो एनालिसिस करना है ये काफी आसान हो जाएगा।